हम जब भी नदी के पास जाते हैं, तो कई लोग उसमें सिक्का डालते हैं। यह देखने में तो थोड़ा आजीब तो लगेगा, लेकिन इसका तर्क पौरानिक भी है और वैग्यानिक भी। यह चलन आज से नहीं है, बलकि लंबे समय से होता आ रहा है। आपको बता दें कि जिस समय नदी में सिक्का डालने का ये चलन शुरू हुआ था, तब तामबे के सिक्के चला करते थे। तामबा पानी का प्यूरिफिकेशन करने में काम आता है, इसलिए लोग जब भी नदी या किसी तालाप के आसपास से गुजरते थे, तो उसमें तामबे का सिक्का डाल दिया करते थे। ज्योतिश में भी कहा गया है कि लोगों को अगर किसी तरह का दोश दूर करना हो, तो वो जल में सिक्के और कुछ पूजा की सामगरी को प्रवाहित करें। साथ ही ज्योतिश की माने तो अगर बहते पानी में चांदी का सिक्का डाला जाए, तो उससे दोश खत्म होता है। दरसल कई लोगों को ऐसा भी लगता है कि सिक्का डालने से गुड लगाता है।